बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं Shama Aslam, आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल पर मैं आज डिस्कस करने जा रही हूं Endoplasmic reticulum को, जिसको हम लोग बायोसिंथेटिक फैक्ट्री भी कहते हैं। ये जो Endoplasmic reticulum है ना, ये एक्सटेंसिव, एक्सटेंसिव नेटवर्क है। ये क्या है बेसिकली? एक्सटेंसिव नेटवर्क है। किसका एक्सटेंसिव नेटवर्क है? मेम्ब्रेन्स का। और इसने अकाउंट किया है more than half the total membranes, total membranes in the eukaryotic cells. Eukaryotic cell के केस में हाफ से ज़्यादा जो मेम्ब्रेन्स कंसिस्ट करती हैं वो Endoplasmic reticulum पर ही कंसिस्ट करती हैं। किस पे करती हैं? Endoplasmic reticulum पर। अब वर्ड है एंडोप्लाज्मिक मीन क्या है बेसिकली? हमारे पास वर्ड है एंडोप्लाज्मिक, एंडोप्लाज्मिक। तो एंडो का मतलब हो गया विद इन। एंडो का क्या मतलब है? विद इन। और प्लाज्मिक का मतलब है साइटोप्लाज्म, यानी कि ये कहाँ पाया जाता है? एंडोप्लाज्मिक, यानी कि विद इन अ साइटोप्लाज्म, ठीक है। जबकि अगर हम लोग किसकी बात करें, रेटिकुलम के हवाले से, रेटिकुलम, तो इसका मतलब है ये लिटिल नेट है। ये क्या है? लिटिल नेट है, यानी कि साइटोप्लाज्म के अंदर की ये क्या पाई जा रही है? नेट की फॉर्म में जो है ना एग्जिस्ट कर रहा है Endoplasmic reticulum. अब जो Endoplasmic reticulum है ना कंसिस्ट करता है मेम्ब्रेनियस ट्यूब्यूल के नेटवर्क पर, ठीक है। और इसमें सैक्स मौजूद होती हैं जिसको हम लोग सिस्टर्निया कहते हैं। इसकी कंपोजिशन कैसे है, इसकी स्ट्रक्चर की बात करते हैं। Structure of Endoplasmic reticulum, ये क्या है बेसिकली? ये नेटवर्क है मेम्ब्रेनियस ट्यूब्यूल का और सैक्स का। नेटवर्क ऑफ मेम्ब्रेनियस ट्यूब्यूल्स और किसका? सैक्स का, जिसको हम लोग किसका नाम देते हैं? सिस्टर्निया का।
अगर हम लोग सिस्टर्निया को लतीनी ज़ुबान में देखें ना तो ये बेसिकली एक रेजरवायर है किसकी, लिक्विड की। ये बेसिकली क्या है, अगर हम लोग इसको इसको देखें किसमें, लतीनी ज़ुबान में देखें, लैटिन किससे निकला हुआ है, सिस टर्ना से, जिसका मतलब क्या है, reservoir for a liquid, reservoir for a liquid, कि ये एक जो है ना लिक्विड की रेजरवायर है। अब जो Endoplasmic reticulum है ना, मैं आपको इसका स्ट्रक्चर दिखाती हूँ, तो आपको मैं यहाँ से रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँगी कि सिस्टर्निया बेसिकली क्या है। ये आपके सामने जो है ना Endoplasmic reticulum का स्ट्रक्चर है। इसमें आप लोग ये देख रहे हैं कि ये न्यूक्लियर इन्वेल्प है, न्यूक्लियर इन्वेल्प के बिल्कुल नेक्स्ट जो है ना ये सारी की सारी Endoplasmic reticulum का नेट लाइक स्ट्रक्चर पाया जा रहा है, ठीक है। ये हमारे पास सिस्टर्निया है और इसमें जो पाया जाने वाला ल्यूमन है वो Endoplasmic reticulum ल्यूमन कहलाता है। क्लियर है, ये क्या मौजूद है, सिस्टर्निया है। ये किस पे कंसिस्ट कर रहा है, ये कंसिस्ट कर रहा है, ये जो देखिए मेम्ब्रेनियस ट्यूब्यूल जो कि आप लोगों को इस फॉर्म में नजर आ रही है, ये क्या है बेसिकली मेम्ब्रेनियस ट्यूब्यूल। और क्या है, सैक्स हैं, थैलियाँ हैं, किसकी, इसको हम लोग सिस्टर्ना का नाम दिया हुआ है। और लतीनी ज़ुबान में देखें तो ये बेसिकली निकला हुआ है सिस्टर्ना से, जिसका मतलब है लिक्विड की रिजर्वायर है। ये क्या है, लिक्विड की रिजर्वायर है। अब जो एंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन जो है ना, ये आपस में जो मेम्ब्रेन्स है ये आपस में सेपरेट हैं, एक दूसरे से अलग हैं Endoplasmic reticulum के इंटरनल कंपार्टमेंट के से। क्या है ये, उसको हम लोग एंडोप्लाज्मिक ल्यूमन का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं, Endoplasmic reticulum ल्यूमन का नाम देते हैं। ये बेसिकली ये जो मेम्ब्रेन्स हैं आपस में क्या है, सेपरेट हैं, और किस ल्यूमन की मदद से सेपरेट है उसको हम लोग ER ल्यूमन का नाम देते हैं। अब नेक्स्ट इसको मैं यहाँ पे आपको लिख के भी देती हूँ ताकि मज़ीद इसको एक्सप्लेनेशन हो जाए। Endoplasmic reticulum membrane, endoplasmic reticulum membrane, इसने क्या होना जी, ये जो सेपरेट होना है, सेपरेट्स ये अलग कर देते हैं। किसको अलग कर देते हैं, इंटरनल कंपार्टमेंट्स को, इंटरनल कंपार्टमेंट, किसके इंटरनल कंपार्टमेंट, Endoplasmic reticulum के, ठीक है। और ये जो बेसिकली कंपार्टमेंट्स है ना, इन्होंने क्या बनाना है, Endoplasmic reticulum ल्यूमन। किसकी फॉर्मेशन करनी है, Endoplasmic reticulum ल्यूमन की, Endoplasmic reticulum ल्यूमन। क्लियर है कि Endoplasmic reticulum की जो मेम्ब्रेन है वो Endoplasmic reticulum के इंटरनल कंपार्टमेंट को अलग करती है। किससे अलग करती है? Endoplasmic reticulum ल्यूमन से। ल्यूमन बेसिकली कैविटी है। क्या है? कैविटी है। अब दूसरे लफ्ज़ में हम ये लोग ये कह देते हैं कि सिस्टर्नल जो स्पेस है ना वो साइटोसोल से सेपरेट कौन करते हैं? एंडोप्लाज्मिक ल्यूमन सेपरेट करते हैं। इसकी रीज़न ये है कि जो एंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है ना वो कॉन्टिन्यूस है। अगर आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख रहे हैं तो यहाँ पे ये देखिए, ये जो एंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है ये कॉन्टिन्यूस है किसके साथ जी? न्यूक्लियस के साथ। एंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन कॉन्टिन्यूस है किसके साथ? न्यूक्लियस, न्यूक्लियर इन्वेल्प के साथ। ये बेसिकली ये सारा का सारा जो है ना न्यूक्लियर इन्वेल्प पे दिखाया गया है। न्यूक्लियर इन्वेल्प में दो मेम्ब्रेन होती है, एक इनर मेम्ब्रेन होती है और एक आउटर मेम्ब्रेन होती है। ये सारा का सारा नेटवर्क किसके साथ अटैच है, किसके साथ लिंक किए हुए हैं? एंडो एंड न्यूक्लियर इन्वेल्प के साथ। क्लियर है ये चीज़? अब जो स्पेस है ना इन दोनों मेम्ब्रेन के, के दरमियान उस कॉन्टिन्यूस किया हुआ है Endoplasmic reticulum की ल्यूमन ने। ठीक है, दो वाजिया और कनेक्टेड रीजन होते हैं Endoplasmic reticulum को जो कि डिफर करते हैं इनका स्ट्रक्चर और फंक्शन। और यहाँ पे देखेंगे Smooth Endoplasmic reticulum है और ये रफ है। वो Endoplasmic reticulum जिनके पास राइबोसोम्स मौजूद है, वो Endoplasmic reticulum जिनके पास क्या मौजूद है? राइबोसोम्स मौजूद हैं, उनको हम लोग Rough Endoplasmic reticulum कहते हैं। और वो Endoplasmic reticulum जिनके पास राइबोसोम्स नहीं मौजूद, उनको हम लोग Smooth Endoplasmic reticulum कहते हैं। ये बेसिकली किसकी टाइप्स हैं? ये Endoplasmic reticulum के टाइप्स हैं। मजीद डिस्कस कर लेते हैं। Types of endoplasmic reticulum. Types of endoplasmic reticulum. सबसे पहले टाइप है जी हमारे पास स्मूथ, Smooth Endoplasmic reticulum, ठीक है, और दूसरी है जी Rough Endoplasmic reticulum. ये जो Smooth Endoplasmic reticulum है ना बेसिकली इस, इसका नेम इस वजह से है कि जो इसकी आउटर सरफेस है ना उसके पास राइबोसोम्स नहीं मौजूद, यानी कि ribosomes, absence of ribosomes, lack of ribosomes.
जबकि हम लोग रफ की बात करें ना तो इसके अंदर क्या मौजूद है, प्रेजेंस ऑफ राइबोसोम्स। इसकी आउटर सरफेस पे क्या मौजूद है, ribosomes. Presence of ribosomes on the outer surface, outer surface, ठीक है। अब क्या है जी, ये दो दस अपीयर्स रफ, ये रफ इस वजह से अपीयर होते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में इसका स्ट्रक्चर देखें ना तो हम लोग को रफ नजर आ रहा है with due to the presence of ribosomes. अब मैं बात करती हूँ functions of smooth endoplasmic reticulum के कौन कौन से ऐसे फंक्शंस हैं जो कि Smooth Endoplasmic Reticulum जो है ना परफॉर्म करती है। Functions of smooth endoplasmic reticulum, functions of smooth endoplasmic reticulum. सबसे पहला जी इसका जो फंक्शंस है ना वो ये है, लिपिड की प्रोडक्शन करती है, सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स। सिंथेसिस किसकी सिंथेसिस करती है, सिंथेसिस ऑफ लिपिड, ठीक है। And the second is the metabolism of carbohydrates, क्या करते हैं, metabolism of, of carbohydrate, ठीक है। And the third is the detoxification, detoxification of drugs and poisons. कि ये जो डिटॉक्सिफिकेशन किसकी कहती है, ड्रग्स की, ठीक है, ये जो मंशियात वगैरह और जहर वगैरह की। And the fourth important fourth function is the calcium ion storage, storage of calcium ions. ये थे बेसिकली जो है ना फंक्शंस ऑफ स्मूथ एंडोप्लाज्मिक। अब वन बाय वन जो है ना हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो मैं फंक्शन डिस्कस करने लगी हूँ वो है सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स। क्या फंक्शन है जी सबसे पहला जी, सिंथेसिस ऑफ लिपिड, कि लिपिड की कैसे बेसिकली सिंथेसिस होती है जी। अब Smooth Endoplasmic Reticulum का जो फंक्शन है ना वो किसमें है जी, सिंथेसिस ऑफ लिपिड्स। एंजाइम्स जो है ना Smooth Endoplasmic Reticulum के वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसके लिए, लिपिड के सिंथेसिस के लिए। अब इसमें क्या हो जाता है जी, enzymes play role, enzymes of smooth endoplasmic reticulum. कि क्या करते हैं जी, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है किसकी फॉर्मेशन के लिए, लिपिड्स की, जिसमें आ जाता है ऑयल, फास्फो लिपिड्स, स्टेरॉइड्स। अब इन स्टेरॉइड्स में ना, ये स्टेरॉइड्स जो प्रोड्यूस होते हैं वो Smooth Endoplasmic Reticulum से ही प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। एनिमल सेल में Smooth Endoplasmic reticulum से ही स्टेरॉइड्स जो है ना वो प्रोड्यूस्ड होते हैं। अब वर्टिब्रेट्स के सेक्स हार्मोन से, ठीक है, क्या प्रोड्यूस होते हैं, स्टेरॉइड्स प्रोड्यूस होते हैं। और बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड्स जो हार्मोन्स है ना वो एड्रीनल ग्लैंड से भी एक्सक्रीट होते हैं। कहाँ से ये स्टेरॉइड्स निकलते हैं जी? एंडोप्लाज्मिक के केस में मैंने ये देखा, स्टेरॉइड्स देखे कि Smooth Endoplasmic Reticulum में देख रहे हैं एनिमल सेल में, ठीक है, और सेक्स हार्मोन्स ऑफ वर्टिब्रेट से भी स्टेरॉइड्स निकलती हैं। Steroids excreted from the vertebrates, vertebrates से कहाँ से निकलते हैं? सेक्स हार्मोन से, सेक्स हार्मोन से, ठीक है। जबकि अगर हम लोग किसकी नेक्स्ट बात करें जी, वो एड्रीनल ग्लैंड से भी निकल रहे होते हैं। मुख्तलिफ तरह के स्टेरॉइड हार्मोन्स हैं ना, वो कहाँ से निकल रहे होते हैं? एड्रीनल ग्लैंड से भी। एनिमल सेल में Smooth Endoplasmic reticulum से स्टेरॉइड्स जो है ना वो प्रोड्यूस्ड होते हैं, ठीक है, और जो है ना वर्टिब्रेट्स के सेक्स हार्मोन से भी एक्सक्रीट होते हैं, और साथ साथ जो है ना मुख्तलिफ तरह के स्टेरॉइड हार्मोन जो है ना एड्रीनल ग्लैंड से भी सिक्रीट होते हैं। अब सेल जो है ना उन्होंने क्या करना है, सिंथेसाइज करना है और खारिज करना है हार्मोन्स को टेस्टिस में और ओवरीज में। सेल ने क्या करना है, सिंथेसाइज करना है और सीक्रीट करना है दीज हार्मोन्स, ठीक है, और इस नेक्स्ट क्या कर देना है, टेस्टिस में और ओवरीज में। मिसाल के तौर पर जी इसकी अगर हम एग्जांपल देखें तो are rich in smooth endoplasmic reticulum, ठीक है, टेस्टिस और ओवरीज को होती हैं, रिच होती हैं किससे, Smooth Endoplasmic reticulum से, और ये स्ट्रक्चरल फीचर्स है जो कि फिट करता है, fit the function of these cells, ठीक है। अगर मैं किसकी बात करें, टेस्टिस, टेस्टिस और ओवरीज की, तो ये किससे इनरिच है जी? ये Smooth Endoplasmic Reticulum से इनरिच है, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, ये स्ट्रक्चरल फीचर है जो कि फिट करता है इन सेल्स को अपने फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। बेसिकली क्या है, एक स्ट्रक्चरल फीचर है। कौन? Smooth Endoplasmic reticulum, जो कि क्या करते हैं, हेल्प करता है कि टेस्टिस ओवरी जो है ना अपने फंक्शन जो है ना वो अच्छे से परफॉर्म कर लें एफिशिएंटली, गुड, अच्छे तरीके से क्या कर लें, परफॉर्म कर लें। अब मैं नेक्स्ट बात करती हूँ डिटॉक्सिफिकेशन के हवाले से कि detoxification basically smooth endoplasmic reticulum कैसे करते हैं। बहुत ज़्यादा एंजाइम्स किसके, Smooth Endoplasmic reticulum के, किसकी बात कर रही हूँ, Smooth Endoplasmic reticulum के बहुत ज़्यादा जो एंजाइम्स हैं उन्होंने है डिटॉक्सीफाई करना है ड्रग्स को। दूसरी इंपॉर्टेंस की बात होने लगी है जिसमें क्या आ जाता है जी, detoxification of drugs, detoxification of drugs and poisons, जहर को और किसको करना है इसने, ड्रग्स को डिटॉक्सीफाई करना है, ठीक है। अब कैसे करना है इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। अब ये जो smooth endoplasmic smooth endoplasmic reticulum पे क्या मौजूद है जी, बहुत ज़्यादा एंजाइम्स हैं इसके पास, ठीक है। अब ये जो एंजाइम्स ख़ास तौर पर, ठीक है, किसको हेल्प करते हैं, ड्रग्स को डिटॉक्सीफाई करते हैं और पॉइजन को। लीवर सेल की बात कर रहे हैं, किसमें जी, लीवर सेल में, लीवर सेल्स में, ठीक है। अब ये जो डिटॉक्सिफिकेशन होती है ना, आम तौर पर इसने इन्वॉल्व कर देना होता है हाइड्रोक्सिल ग्रुप को ड्रग मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है। इसने क्या करना है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप को किसमें ऐड कर देना है, ड्रग मॉलिक्यूल्स के अंदर, ड्रग मॉलिक्यूल के अंदर। अब जब ड्रग मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोक्सिल ग्रुप ऐड हो गया ना, तो इस चीज़ ने जो है ना ड्रग को इजीली जो है ना बॉडी के अंदर जो है ना सॉल्युबल होने में हेल्प करनी है। ये क्या हो जाएगा, मोर सॉल्युबल, ठीक है, और इजी, इजियर टू फ्लैश, और इसको जिस्म के जो गोश्त है ना, जिस्म बॉडी के अंदर जो है ना इजीली क्या हो जाएगा, स्लोबर हो जाएगा, ठीक है, easily to flush from the body. अब ये जो बहुत ज़्यादा सीडेटिव फिनोबार्बिटल्स हैं और दूसरी जो बार्बिट्यूरेट्स हैं, ये भी एग्जांपल्स हैं किसकी, ड्रग मेटाबोलाइज्ड की, ठीक है। किसकी एग्जांपल्स हैं, ड्रग मेटाबोलाइज्ड की। क्या कह रही हूँ, सी, ये जो नशा आवर जो है ये सारी के सारी फेनो बार्बिचुअल और साथ साथ कौन, दूसरी बार्बिचुरेट्स, ये किसकी एग्जांपल्स हैं, ड्रग मेटाबोलाइज्ड की, ड्रग मेटाबोलाइज की, ठीक है। अब इस मैनर में जो लीवर सेल्स में Smooth Endoplasmic Reticulum है ना, इनकी वजह से जो है ना ये ड्रग्स जो है ना मेटाबोलाइज होती हैं। ये बेसिकली जो ये जो बार्बिचुरेट्स वगैरह है ना, ये ड्रग का एक ऐसा ग्रुप है जो कि नींद को जो है ना वो प्रोड्यूस करता है, यानी कि अगर इंसान एंजाइटी का शिकार है तो उसको डिक्रीज करने में मदद मिलती है। पहले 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 तो इंसान कैसे लगता है ना कि बिल्कुल हमारे लिए अच्छा है, जो है ना थोड़े से सुकून प्रोवाइड हो रहा है, लेकिन with the passage of time इसके बहुत ज़्यादा जो है ना हार्मफुल जो है ना इफेक्ट्स नज़र आते हैं। ये कैसा ग्रुप है, बार्बिट्यूरेट्स, ये ग्रुप है ड्रग्स का, ठीक है, जिसने स्लीप को इंड्यूस करवाना होता है, एंजाइटी को डिक्रीज करना होता है। तो इन पहले पहले जो है ना आसानी से इसको यूटिलाइज लोग कर लेते हैं, लेकिन with the passage of time क्या होते हैं, इसके बहुत ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट्स नज़र आते हैं। हकीकत में मैं आपको यहाँ पे लिख भी देती हूँ, बार्बिट्यूरेट्स, अल्कोहल्स और बहुत ज़्यादा दूसरी ड्रग्स। ये बेसिकली क्या है जी, ये ग्रुप है किसका, ड्रग्स का, ग्रुप ऑफ ड्रग्स, जिसने क्या करना है, इंड्यूस करना है स्लीप को, ठीक है, एंजाइटी को डिक्रीज करना है, एंजाइटी डिक्रीजेस, ठीक है। लेकिन बार्बिट्यूरेट्स हो या फिर अल्कोहल हो या दूसरी ऐसी ड्रग्स, इन सबने क्या करना होता है, Smooth Endoplasmic reticulum की जो प्रोलाइफ्रेशन है ना इसको ज़्यादा कर देना होता है, इसको इंड्यूस करवाना होता है, ठीक है। इनका काम क्या है जी, मैं यहाँ लिख देती हूँ, बार्बिट्यूरेट्स, अल्कोहल और ड्रग्स वगैरह जितनी भी दूसरी हैं, इन्होंने क्या करना होता है, इन्होंने इंड्यूस करवाना होता है proliferation of smooth endoplasmic reticulum, ठीक है। और इस और इसका जो एसोसिएटेड डिटॉक्सिफिकेशन एंजाइम्स है ना, उसको भी क्या करना होता है, इंड्यूस करवाना होता है। और साथ साथ क्या इंड्यूस करवाना होता है, associated detoxification enzymes, detoxification enzymes, ठीक है। अब नेक्स्ट ये होगा कि अब डिटॉक्सिफिकेशन का जो रेट है ना वो बढ़ जाएगा इनकी वजह से। इनकी वजह से क्या होगा, detox, detoxification increases, increases. Smooth endoplasmic reticulum भी ज़्यादा निकले हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इंजाइम्स जो है ना डिटॉक्सिफिकेशन वाले भी ज़्यादा हो गए हैं, तो फिर जिसकी वजह से क्या होगा, डिटॉक्सिफिकेशन जो है ना वो बढ़ जाएगी। लेकिन इसके नतीजे में जो है ना इसका नुकसान क्या होगा कि जो ड्रग की टॉलरेंस है ना वो भी बढ़ जाएगी। तो अगर कोई पर्सन है तो वो ड्रग्स जो है ना ज़्यादा लेने का आदी हो जाएगा। इसके बैड इफेक्ट क्या आएगा, increase, increase, increase tolerance of, tolerance of drug, कि जो ड्रग लेने की जो टॉलरेंस है ना, जो एबिलिटी है या जो कैपेबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। क्लियर। अब उसके बाद ये जी देखिए जी नेक्स्ट है जी, इसका मतलब है कि पर्सन को जो है ना पर्टिकुलर इफेक्ट के लिए जो है ना ज़्यादा डोज देनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे कि सेडेशंस वगैरह हैं, तो ये फिर क्या हो जाता है with the passage of time जो है ना इंसान जो है ना इसका जो है ना आदी हो जाता है। अब इंटॉलरेंस की पावर क्या हो गई है, बढ़ गई है, इंक्रीज टॉलरेंस ऑफ ड्रग। अब जब इंक्रीज टॉलरेंस हो गई है ना तो पर्टिकुलर इफेक्ट के लिए क्या करना पड़ेगा, हायर डोज रिक्वायर्ड है, हायर डोज रिक्वायर्ड। इसकी रीज़न क्या है कि डिटॉक्स एंजाइम्स डिटॉक्सिफिकेशन वाले, ठीक है, वो क्या होंगे, रिलेटिवली ब्रॉड एक्शन शो करेंगे, जिसके नतीजे में Smooth Endoplasmic Reticulum की जो प्रोलाइफ्रेशन है ना वो क्या करेगी, एक ड्रग पर इंक्रीज कर देगी tolerance for the other drug के लिए। क्लियर है? मैं मज़ीद यहाँ पे लिख देती हूँ ताकि आपको जो है ये कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। And also because more of some of the detoxification enzymes, some of detoxification in enzyme have relatively broad action. क्या होगा, relatively Broad action. इसके नतीजे में Smooth Endoplasmic Reticulum की जो प्रोलाइफ्रेशन है वो एक ड्रग के नतीजे में दूसरे ड्रग की जो टॉलरेंस है उसको इंक्रीज कर देगी, यानी कि ज़्यादा पावरफुल ड्रग लेने की ज़रूरत पेश आएगी। The proliferation of smooth endoplasmic reticulum in response to one drug can increase tolerance to other drug, जिसके नतीजे में क्या हो जाएगी, बार्बिट्यूरेट्स अब्यूज हो जाएगा, बार्बिट्यूरेट अब्यूज। इसकी मिसाल है जी, इसकी एग्जांपल मैं देती हूँ। एग्जाम्पल क्या है जी, सर्टन एंटीबायोटिक्स और दूसरे जो यूज़फुल ड्रग्स हैं उसकी जो इफ़ेक्टिवनेस है ना उसमें भी कमी आ जाएगी। अब जब बार्बिट्यूरेट्स का अब्यूज़ होना शुरू हो गया तो क्या होगा इसके नतीजे में, decrease, decrease the effect of effectiveness लिख लेते हैं, effectiveness of anti certain antibiotics की बात हो रही है, एंटीबायोटिक्स और यूज़फुल ड्रग्स। आपने किससे सुना होगा कि जो है ना मेडिसिन जो है ना वो असर करना छोड़ गया, तो उसकी रीज़न यही होती है कि जो Smooth Endoplasmic Reticulum इनमें जो एंजाइम्स हैं ना वो हद से ज़्यादा प्रोलाइफरेट कर जाते हैं और जिसकी वजह से जो डोज है वो ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है, यानी कि पावरफुल जो है ना वो चाहिए होती है। अब यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि जो मैं सारा का सारा जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि ड्रग्स और पॉइजन्स की डिटॉक्सिफिकेशन कैसे Smooth Endoplasmic Reticulum करता है। तो मैंने ये बताया कि ये जो लीवर सेल्स है ना ये ज़्यादातर इनकी बात करें, जो ड्रग मॉलिक्यूल है उसने हाइड्रोक्सिल आयंस को अपने अंदर ऐड कर लेना है। जब ये ऐड हो जाएंगे तो तब ये ज़्यादा ईजिली सॉल्युबल हो जाएगा और जो बॉडी है इसको आसानी से क्या कर लेगी, फ्लश कर लेगी जिस्म के अंदर। अब जो सेडेटिव जो है ना फिनोबार्बिटरेट्स इनके ड्रग मेटाबोलाइज।